Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास फ़र्स्ट के लिए चैप्टर नंबर टू को पढ़ाऊँगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चे अपनी बुक का पेज नंबर 18 खोलेंगे। तो चैप्टर नंबर टू का नाम है Aam Ki कहानी, यानी कि ये जो चैप्टर है आम की किसी कहानी के बारे में है और ये जो चैप्टर है एक चित्रकथा है। अब चित्रकथा किसे कहते हैं, सभी बच्चे सोच रहे होंगे कि चित्रकथा क्या होती है। तो चित्रकथा का मतलब होता है कि पिक्चर के ज़रिए, सीन के ज़रिए किसी भी कहानी को बताया जाता है। तो देखो यहाँ पर पिक्चर्स बनी हुई है, अलग-अलग तरह के सीन दिए गए हैं। तो इस चैप्टर को हम पिक्चर के ज़रिए से पढ़ेंगे। तो अब जैसा कि मैं आप सभी को बताती हूँ कि चैप्टर का नाम हम स्पेलिंग से पढ़ेंगे ताकि आप सभी बच्चों की मात्राओं की रिवीजन हो सके। तो सभी मेरे साथ रिपीट करेंगे। बड़ा आ माँ, आम का में बड़ी ई की मात्रा की, आ का हा आ की मात्रा हा, ना में बड़ी ई की मात्रा ने, कहानी, Aam Ki कहानी। अब बच्चों पहला जो सीन है इसमें एक पेड़ है आम का, जिस पर आम का पेड़ दिख रहा है। नीचे लड़की खड़ी है और ऊपर है कौवा। तो दोनों ही इस आम को देख रहे हैं। तो यहाँ पर ये सीन किस तरह लिखा जा सकता है, आपको लिखना नहीं है, यहाँ पर मैंने लिखा इसलिए है ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। तो इस लड़की का नाम हम रख देते हैं राधा। तो यहाँ पर लिखेंगे कि आपको नहीं लिखना है, इस पिक्चर, इस सीन को समझने के लिए बता रही हूँ कि राधा ने बाग में आम देखा, वो आम खाना चाहती थी और वहीं थोड़ी दूर पर एक कौवा भी आम को देख रहा था। अब बच्चों अगला सीन है, राधा आम को लगातार देख रही है। तो क्या लिखोगे? राधा ने सोचा कि आम कैसे हासिल करूं। राधा आम को देखकर क्या सोच रही है कि आम को कैसे हासिल करूं। तो इस पिक्चर के अंदर राधा अपने साथ किसी को लेकर आती है और उसके हाथ में गुलेल भी है। तो अ, उसने आम तोड़ने के लिए अपने भाई को बुलाया। गुलेल से तुड़वाती वो आम को, इसलिए उसका भाई साथ में गुलेल भी लेकर आया। अब बच्चों पेज नंबर 19 पर आ जाएंगे। अगले सीन के अंदर राधा के भाई ने गुलेल से आम पर निशाना लगाया और कौवा ये सब होते हुए देख रहा था। तो भाई ने गुलेल से आम को तोड़ने की सोची। अब कौवे ने क्या सोचा कि मैं अपनी चोंच से इस आम को तोड़ लेता हूँ। कौवा देखो आम की तरफ उड़ता हुआ आ रहा है और इसकी चोंच भी खुली हुई है और नीचे राधा का भाई आम पर गुलेल से निशाना लगा रहा है। आम पर जैसे ही निशाना लगाया, कौवे को चोंच में कौवा आम को यहाँ पर लिख दोगे कौवा आम को चोंच में दबाकर ले उड़ा। देखो, यहाँ पर कौवा आम की तरफ़ आ रहा था और इस सीन के अंदर कौवा अपनी चोंच में आम को दबाकर ले उड़ा। अब क्या होता है, जब कौवा आम को लेकर उड़ता है तो वो मधुमक्खियों के छत्ते से टकरा जाता है। तो लिखोगे, कौवा मधुमक्खियों के छत्ते से टकरा गया। अब यहाँ पर आ तो क्या होगा कि ये जो कौवा है, कौवे की चोंच से आम छूटकर नीचे गिर जाता है और पेड़ के ऊपर तीन गिलहरियाँ बैठी हुई हैं और वो भी आम को गिरता हुआ देखती हैं तो वो भी आम को हासिल करने की सोचती हैं। तो यहाँ पर लिखा मैंने, आम उसकी चोंच से छूटकर घोंसले में जा गिरा। घोंसले के पास पेड़ पर बहुत सी गिलहरियाँ भी थीं। ये आपको गिलहरियाँ दिख रही होंगी। अब बच्चों जो अगला सीन है, अगले सीन के अंदर आम घोंसले के अंदर गिरा था और पेड़ पर गिलहरियाँ थीं तो घोंसले में से गिलहरी आम को निकाल कर लेकर आ गई। तो यहाँ पर लिखोगे, घोंसले में चिड़ियों के बहुत से अंडे थे और गिलहरी गिलहरी ने आम को घोंसले से निकाल लिया। अब एक गिलहरी ने जैसे ही आम उठाने की कोशिश की घोंसले के अंदर से, तो आम क्या हुआ, नीचे गिर गया घोंसले में से गिलहरी ने जब आम को उठाने की कोशिश की थी और एक पगड़ी पहने आदमी की पगड़ी के ऊपर जा गिरा। पेड़ के नीचे एक आदमी बैठा था जो कि पगड़ी पहना हुआ था और वो आम गिलहरी के मुँह से छूटकर उस पगड़ी वाले आदमी के सर पर जा गिरा। आम जैसे ही पगड़ी पर गिरा, राधा कौवा और उसका भाई, राधा कौवा और यहाँ पर लिख देना आ, राधा और कौवा और उसका भाई उस ओर दौड़े कि हमें आम मिल जाए। देखो कौवा भी इधर दौड़ा, राधा और राधा का भाई भी दौड़ा। अब अंत के अंदर जल्दी से राधा क्या करती है, आम उठा लेती है। अंत में आम किसको मिला, राधा को मिला। गिलहरी और कौवा दोनों ही देखते रह गए। राधा को राधा का भाई अपने निशाने के सही होने पर बहुत खुश हुआ। अब बच्चों राधा के भाई को क्या लग रहा था कि उसका निशाना तो बहुत सही लगा है, मगर उसका निशाना तो लगा ही नहीं था, क्योंकि सबसे पहले कौवा अपनी चोंच में आम को लेकर भाग गया था और उसकी चोंच से वो घोंसले में गिरा था और घोंसले से आदमी के सर पर गिर गया था, तो तभी जाके राधा को आम मिला था। और यहाँ पर राधा का भाई क्या सोच रहा है कि उसने तो गुलेल से बहुत अच्छा निशाना लगाया है।
अब सभी बच्चे पेज नंबर ट्वेंटी टू पर आएंगे। तो यहाँ पर एक्टिविटी है कि लिखो कहानी में पहले क्या चीज़ आई थी। तो कहानी में सबसे पहले लड़की आई थी, दूसरे नंबर पर कौवा आया था क्योंकि दूसरे नंबर नंबर पर कौवे ने आम को देखा था। फिर लड़की ने अपने भाई को बुलाया था, यानी कि लड़का आया था। फिर लड़का क्या लेकर आया था? गुलेल लेकर आया था। और फिर गुलेल के बाद क्या था? घोंसला, क्योंकि घोंसले के अंदर आम गिर गया था। और लास्ट के अंदर कौन आया था? सोता हुआ आदमी आया था। समझ में आ गया? देखो यहाँ पर सारी पिक्चर्स बनी है और यहाँ पर कहा गया है कि कहानी में कौन सी चीज़ सबसे पहले आई थी। तो यहाँ पर हैं छह चीज़ें। सबसे पहले लड़की, फिर कौवा आया था, फिर लड़की का भाई आया था, साथ में वो गुलेल लाया था। गुलेल से निशाना लगाने पर आ, कौवे की चोंच से आ, आम छूट गया था तो आम घोंसले में गिरा था और लास्ट में था सोता हुआ आदमी। नेक्स्ट एक्टिविटी है कौन कहाँ। तो गुलेल किसके हाथ में थी? लड़के के हाथ में थी। घोंसला कहाँ पर था? पेड़ के ऊपर था, है ना, ये है ना घोंसला, घोंसला था पेड़ के ऊपर। घो, घोंसले में क्या बच्चे कहाँ थे? किस में थे बच्चे? चिड़िया के बच्चे किस में थे? घोंसले में थे। तो यहाँ लिख दोगे घोंसले में। पेड़ के ऊपर कौन थी? गिलहरी थी पेड़ के ऊपर। अब सोते हुए आदमी के सिर पर, है ना, सोते हुए आदमी के सिर पर लिख दोगे यहाँ पर। तो बच्चों ये चैप्टर कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ सभी को अच्छे से समझ आया होगा।